आज की हमारी फिल्म एक अनिमेटेट फिल्म है, जिसका नाम है बेख हीरो 6 सिन फ्रांसोकियों में बहुत लोग जमा होकर एक रोबोट फाइट में हिस्सा ले रहे थे वहाँ एक लड़का यामा सब फाइट्स जीद रहा था और लोगों को चालेंज कर रहा था कि उसके साथ आगर कोई फाइट करे फाइनली एक लड़का सामने आता है, उसका नाम हीरो हमादा होता है और वो बस 14 साल का होता है, हीरो का रोबोट बहुत छोटा होता है और उस पे सब हसने लगते हैं जैसे ही फाइट स्टार्ट होती है, यामा का रोबोट हीरो को हरा दीता है हीरो हार नहीं मानता और वो री माच के लिए चालेंज करता है अब rematch शुरू होता है और हीरो दिखा देता है कि उसका robot छोटा जरूर है पर बहुत ताकतवर है वो robot खुद को ही repair कर सकता था हीरो का robot यामा के बड़े robot को हरा दीता है जिस पर यामा को बहुत गुस्ता आता है उसके बाद हीरो अपनी प्राइस कलेट करता है और वापस जा रहा होता है पर यामा उसे धमकी देता है कि वो गुंडे लेकर आएगा हीरो को बचाने के लिए उसका बड़ा भाई तदाशी अपनी बाइक लेकर आता है वो हीरो को वहाँ से ले जाता है और वो बहुत तीजी से वहाँ से निकल जाता है पर उन दोनों को अरिस्ट किया जाता है क्योंकि हीरो ने इस रोबोट फाइट में बैट लगाई होती है उनको जेल से निकालने के लिए उनकी आंटी केस आती है और वो बेल दे देती है वो उन्हें गाडी में घर ले जाती है और वो उन दोनों के साथ घर जाती है हीरो और तदाशी पिछले 10 साल से अपनी आंटी के पास ही रह रहे थी क्योंकि उनके parents की death हो गई थी इसके बाद तदाशी हीरो से पूछते हैं कि वो अपनी life में आगे क्या करना चाते हैं क्योंकि उन्होंने high school 13 साल की उमर में पास कर ली थी इसके बाद तदाशी हीरो को अपने college Saint France Tokyo Institute of Technology ले जाते हैं जहां हीरो तदाशी के दोस्तों से मिलता है वो हीरो को अपने दोस्त गोगो से मिलवाते हैं जिसने एक खास motorcycle बनाई होती हैं इस motorcycle के wheels, electro magnets होते हैं फिर वो उससे वसाबी से मिलवाते हैं जो plasma laser पर काम कर रहे होते हैं वो honey lemon से भी मिलते हैं जो वहाँ एक बड़ा सा pink smoke का bubble बना रही होती है आखिर में वो fred से मिलते हैं जिने science में काफी interest होता है इसके बाद तदाशी हीरो को एक room में ले जाते हैं और उसकी बाजू पर tape चिपका देते हैं और फिर बहुत जोर से उस tape को खीच देते हैं हीरो को दर्द होता है और वो चिलाता है तदाशी फिर हीरो को अपने healthcare robot बेमेक्स से मिलवाते हैं जो हीरो के pain को detect करके ये assess करता है कि हीरो को कितना pain हो रहा है उसी pain के हिसाब से वो pain को ठीक करने का तरीका भी बताता है जब हीरो की pain चली जाती है बेमक्स deactivate होता है इसके बाद वहाँ प्रफेसर रॉबर्ट क्यालगन आते हैं जिनने हीरो पहचान लेता है क्योंकि वो उनकी research follow करता है हीरो तै करता है कि वो भी इसी college में आना जाता है और तदाशी उससे बोलता है कि अगर वो इस college में आना जाता है तो उसे प्रफेसर क्यालगन को impress करना होगा और उसके लिए उसे अपनी कोई invention college के event में दिखानी होगी हीरो बहुत महनत करना शुरू करता है ताकि वो कोई invention कर पाए वो बहुत ताशी के friends के साथ उनकी lab में बिता रहा था ताकि उसे समझ में आए कि वो क्या कर सकता है फाइनली वो कुछ invent कर पाता है और college के event में जाने के लिए दयार होता है ताशी के सभी friends और हीरो एक साथ event के लिए आते हैं और हीरो काफी tension में होता है फाइनली वो stage पर जाके invention दिखाने के लिए ready होता है हीरो का invention एक micro robots का जुन्ड होता है जो एक दूसरे से link होके कोई भी arrangement में खुद को set करते है हीरो इन micro robots को अपने handset से control करता है जो असल में neurotransmitter से control हो रहे होते है हीरो इन micro robots से कभी building बनाता है तो कभी उनसे हाथ बना दिता है सब वो देखकर हैरान होते है कि आखिर इन छोटे बच्चों ने ये कैसे बना दिया हीरो के पास scree tech company का head आता है जो उसे अपनी invention बेचने को बोलता है पर हीरो मना कर देता है इसके बाद हीरो के पास professor कैलिगन आते हैं जो उसे एक letter देती है जिसमें लिखा होता है कि हीरो कॉलेज जॉइन कर सकता है बाद में हीरो अपने भाई तदाशी के साथ बाहर होता है वो सिथाएं के बोल रहा होता है सबी उन दोनों को अचानक से कॉलेज में चिल्लानी के आवाज सुनाई देती है और वो जल्दी से भाग कर देखते हैं कि आखेर हुआ क्या है वो देखते हैं कि कॉलेज में एक भयंकर आग लग गई होती है तदाशी देखते हैं कि बिल्टिंग में अभी भी प्रोफेसर क्यालिगन बंद होते हैं और वो उन्हें बचाने के लिए आगे जाते हैं उसी टाइमे एक ब्लास्ट होता है और तदाश्री और प्रोफेसर क्यालिगन की मौत हो जाती है उन दोनों के लिए फ्यूनरल अरेंज किया जाता है सब लोग हीरो के घर उसकी आंटी और हीरो को कॉंडलिंस दे रहे होते हैं हीरो बहुत दुखी होता है क्योंकि उसका भाई अब इस दुनिया में नहीं रहा वो अपने कमरे से बाहर नहीं आना चाता था क्योंकि उसे यकीन नहीं आ रहा था कि ये सच था कुछ दिनों बाद हीरो अपने कमरे में होता है और उसके पैर में एक बॉटल गिरती है जिससे उसे पेन होती है इस वज़े से तदाश्री का रोबोट बेमैक्स आक्टिव हो जाता है और हीरो की हिल्प करने की कोशिश करता है Baymax नोटिस करता है कि हीरो का आखरी बजा हुआ Microbot डब्बे में अक्टिवेट हुआ है और एक डिरेक्शन की तरफ पॉइंट कर रहा था Baymax उसे लेकर बाहर जाता है और डिरेक्शन फॉलू करता है हीरो भी उसके पीछे-पीछे जाता है वो दोनों एक वेरहाउस के पास पहुचते हैं और अंदर जाते हैं वो देखते हैं कि हीरो का Microbot किसी और के हजारों Microbots से जुनने की कोशिश कर रहा था अब वो हजारों Microbots हीरो और Baymax पर हमला करने की कोशिश करते हैं पर वो दोनों वहाँ से भाग जाते हैं ताकि वो इस incident को report कर सके, पर पुलीस officer उनकी बात बिलकुल समझ ही नहीं पा रहा था, उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि ऐसा कुछ हो सकता है, इसलिए Hero और Baymax वहां से निकल जाते हैं, वो दोनों घर चाते हैं और Hero तेह करता है कि उसे इस mask वाले इंसान को पकरना होगा, वरन वो एक चिप भी बनाता है जिसमें fighting techniques stored होती है, वो चिप वो Baymax में insert करता है, जिससे Baymax वो सारी techniques और skills सीच जाता है, वो दोनों अब warehouse पर जाने के लिए तयार होते हैं, जब वो warehouse पहुचते हैं, तो वहां go-go, wasabi, honey lemon और fred गाड़ी लेकर पहुच जाते हैं, उन चारों को Bay Baymax ने बुलाया होता है, क्योंकि वो hero की emotional pain कम करना चाता है, warehouse के पास microbots के जुन्ड ने उन पर फिर से हमला कर दिया, और mask वाला villain उन सब microbots को control कर रहा था, Baymax आगे जाकर लरनी की कोशिश करता है, पर वो microbots उसे हवा में फेट देते हैं, वो सब जल्दी से गारी में बैठ जाते हैं और वहां से भागते हैं, वो villain उनका पीछा कर रहा होता है, और तभी gogo accelerator प्रेस करता है, था कि वो बच सके, वो villain से बच जाते हैं, पर उनकी गारी जाकर नदी में गिर जाती है, Baymax उन सब को बचा लीता है, क्योंकि वो पानी में फ्लोट कर सकता था, अब वो कामपरी का हेड ऐलिस्टर केरी हो सकता है, जिसने कॉलिज के इवेंट पे हीरो से वो माइक्रोबोट्स की डील की थी, उन्हें समझ आता है कि ऐलिस्टर ने ही कॉलिज में आग लगाई होगी, ताकि वो सब माइक्रोबोट्स को चुरा सके, तब ही Baymax उने बताता है कि जब वो विलिन के साथ लड़ाई कर रहा था, तब उसने उससे स्कैन कर लिया था, और उसके पास एक रीडिंग है जो उन्हें विलिन को डूने में मदद करीगी, अब हीरो सब के लिए सूट बनाता है, ताकि वो उस विलिन से लड़ सके, उन सब का प्लान होता है विलिन का मास कुदारने का, ताकि वो उसका छुपा हुआ निरो ट्रांस्मिटर ढून सके, हानी लेमन का विपन, टंगस्टेन, कारभाइट की बॉल्स थी, जो फॉर्म बनाती थी जिससे विलिन को पकड़ा जा सकता था, गोगो के पास एक इलेक्ट्रोमागनेट ट्रोलर ब्लीड्स थ फ्रेट के लेज सूट जो उन्हें बहुत उची जम्प करने में मदद करते, और मुझ से आग भी छोड़ते, हीरो अपने और बेमैक्स के लिए एक सूट बनाता है, जिसकी मदद से वो दोनों ओर सकते थे, बेमैक्स नोटिस करता है कि फाइनली हीरो का इमोशनल स्टेट प्रूफ हो रहा था, हीरो और बेमैक्स ओड़कर उपर से जाते हैं, और बेमैक्स नोटिस करता है कि उसे एक इनसान मिल गया है जिसकी रीडिंग, विलन की रीडिंग से मैच कर रही थी, और वो एक आईलिंड पर था, बेमैक्स उन्हें सब को लेकर उस आईलिंड पर जा जाती है, पर कुछ गरबड़ी की वज़े से वो पॉर्टल सब कुछ अपनी तरफ खीच लगता है, जिसकी वज़े से उसको सब कुछ बंद करना पड़ता है, और वो और उसके साथियों को लगता है कि कैरी ही असली विलन है, और उसने माइक्रोबोट्स इसलिए चुराय थे क्योंकि वो अपनी तूटी हुई मशीनरी को ठीक करना चाता था, पर तभी अजानक से असली विलन उन पर हमला कर दीता है, और तब उन्हे समझाता है कि कैरी विलन नहीं है, वो सब अब विलन से लड़ने लगते हैं, पर वो विलन उन सब को मार रहा था, फाइनली किस तरह बेमैक्स और हीरो उस विलन को गिरा कर उसका मास्क खीच लेते हैं, पता चलता है कि वो विलन कोई और नहीं, बलकि प्रोफेसर क्यालिगन थे, वो सब हैरान रह जाते हैं ये देखकर कि प्रोफेसर क्यालिगन जिन्दा थे, वो सब उन से पूछते हैं कि वो जिन्द इसका शील्ड बना दिया जिससे वो बच गए हीरो उन्हें बताता है कि उनकी वजह से तदार्शी मर गया जिस पर प्रफेसर क्यालिगन बोलते हैं कि तदार्शी की खुद की गलती है इस बात पर हीरो को बहुत गुस्ता आता है और वो बेमैक्स की हेल्थ के चिप निकाल द हीरो को बहुत गुस्ता आता है और वो बेमैक्स की साथ घर जाता है घर जाके हीरो फिर से बेमैक्स की हेल्थ के चिप निकालने की कोशिश करता है पर बेमैक्स वो पोर्ट बंद कर दीता है और बोलता है कि तदार्शी ये नहीं चाहता था हीरो रोनी लगता है और बूलत वो उसे बताते हैं कि कैलेगन को सही तरीके से पकड़ने में वो उसका पूरा साथ देंगे। फिर हनी एक वीडियो दिखाती है जो उन्हें लेबरीटरी में मिला था। उसे उन्हें पता चलता है कि वो लड़की जो कैरी के टेलेपोर्टेशन एक्सपेरिमेंट में मर गई थी वो प्रोफेसर कैलेगन की बीटी अबिगेल थी। और कैलेगन उनकी मौत का बदला कैरी से लेना चाता है। कैलेगन कैरी के एवेंट में पहुचता है और उन पर हमला करता है। कैलेगन कैरी की सारी बिल्डिंग तोड़ देता है। और टेलेपोर्टेशन पॉर्टल ओन करके सब कुछ उस पॉर्टल की तरफ खीचने जा रा था। कैलिगन कैरी को भी पॉर्टल में पकड़ने वाला था पर हीरो और उसके सभी साथी टाइम पर उससे बचा लेते हैं वो कैलिगन का ध्यान बटा देते हैं और उसके माइक्रो बोट्स को पॉर्टल में फेक देते हैं ताकि कैलिगन के पास कुछ ना रहे है कुछ देर बाद वो पॉर्टल जमीन पर आता है तब ही बेमैक्स बताता है कि वो पॉर्टल में किसी फीमेल को सेंस कर सकता है उन्हें पता चलता है कि कैलेगन की बेटी आबी गेल पॉर्टल में हाइपर स्लीप में होती है यानि कि वो जिन्दा है हीरो बेमैक्स को लेकर पॉर्टल में जाकर उसे बचा लेता है वो देखते हैं कि अबिगेल का स्लीपिंग पॉर्ड रिस्ट्रॉय हो गया था क्योंकि कैरी की बिल्जिंग उसमें खीची चली गई थी जब वो पॉर्टल में अंदर जाते हैं एक बिल्जिंग का बड़ा तुकड़ा बेमैक्स से टकराता है जिसकी वजह से उसका आधा शील्ड तूट जाता है और उसका रॉकेट भी तूट जाता है अब बेमैक्स उन तीनों को वहाँ से निकाल नहीं सकता था देमेकस उन्हे बोलता है कि वो हीरो और अबिकेल को अपने रॉक्ट से बाहर पुश कर सकता है पर वो खुद बाहर नहीं आ पाईगा और हीरो को बेमेकस को बाई बोलना पड़ेगा वो बहुत एमोशनल हो जाता है और दिल पर पथर रखे Baymax को छोड़ देता है हीरो और अभी गेल पॉटल से बाहर आते है और अभी गेल की जान बच जाती है इसके बाद कैलिगन को अरेस्ट करते है और उसे बहुत बुरा लगता है क्योंकि अब वो जेल में होगा और अपनी बीटी से नहीं मिल पाएगा कुछ तिनोबाद हीरो को अपने कमरे में Baymax की हेल्थ केर चिप मिलती है जिससे वो Baymax को रीबिल्ज करता है इसी के साथ ये मूवी खतम होती है आपने इस मूवी से डिफरेंट रोबोर्ट्स के भारे में सीखा जो की फ्यूचर में बन सकते है जैसे Baymax एक ऐसा रोबोर्ट था जो इनसानों के पेन को डिटेक्ट करके उन्हें ठीक कर देता था माइक्रोबोर्ट्स इनसानों के इशारों पर कोई भी स्ट्रक्चर बना सकता था आपने टेलेपोर्टेशन का कॉंसेप्ट भी सीखा टेलेपोर्टेशन का मतलब है इनसान को एक जगह से दूसरी जगह बिना ट्रावलिंग के पहुचा देना जैसे अभी गेल को एक पॉडल से दूसरे पॉटल तक पहुचा रहे थे अभी टेलेपोर्टेशन का कॉंसेप्ट साइन्टिफिकली प्रूव नहीं हुआ है और ये अभी बस हाइपोथाटिकल कॉंसेप्ट है आपने ये भी सीखा कि साइन्स का इस्तिमाल इनसान दुनिया की भलाई के लिए कर सकता है और साथी साथ दुनिया को बर्बाद भी कर सकता है जैसे कि बेमैक्स इनसानों के लिए काफी यूसफुल था लेकिन माइक्रो बॉट्स को प्रोफेसर क्या आपना है